हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम उपयोगी tips के बारे में बात करेंगे, जो कि आपके रोज़ के काम को तो आसान बनाएगी ही, इसके साथ ही आपका समय भी बचाएगी। तो आज की हमारी पहली टिप है, हम इस तरह से पैकेट में से सामान निकालते हैं और वो थोड़ा सा काट के और निकालते हैं तो इस तरह से खुला रहता है। तो उसके लिए आपको चाकू को गर्म करना है। याद रखना है, चाकू को ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो हमारा पॉलीथीन चिपक सकती है। इस तरह से हल्का गर्म करके और अच्छे से दोनों कोनों को मिलाकर और धीरे धीरे इस तरह से प्रेस करना है। तो ऐसा करने से इसके दोनों सिरे अच्छे से चिपक जाते हैं, आप देख सकते हैं। इसमें से कुछ भी नहीं गिरेगा और बहुत अच्छे से ये एयरटाइट हो गए हैं। अब यदि आपके पास बड़ी पॉलीथीन है और आपको छोटी पॉलीथीन चाहिए तो आप कोई भी पॉलीथीन लेकर और उसे जितनी छोटी चाहिए उस तरह से आप इसे हल्का गर्म चाकू करके और इस तरह से चाकू की सहायता से काट ले। तो चाकू बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। तो इस तरह से जहाँ जहाँ हम काटेंगे वहाँ सिरे चिपक जाएंगे। तो आप एक से दो थैलियाँ आराम से बना सकते हैं और जहाँ कुछ थोड़ा सा रह गया है उसे फिर से चाकू की सहायता से चिपका ले। तो इस तरह से आप दो थैलियाँ बना सकते हैं। उम्मीद है ये टिप भी आपको पसंद आई होगी। तो अब चलते हैं अगले टिप की ओर। हमारे पास कई तरह की मैचिंग की चूड़ियाँ रहती है, तो इसे रखने का एक बहुत ही अच्छा सा उपाय है मेरे पास। तो इसके लिए हमें चाहिए एक हैंगर। तो आप मेटल का हैंगर ले लें और इसे इस तरह से खोल लें। अब इसमें हम सारी चूड़ियाँ इस तरह से डाल देंगे और आप इस हैंगर को कहीं भी अलमारी में या कहीं टांग दें, तो इससे आपको जो भी चूड़ी चाहिए निकालने में बहुत सुविधा होगी। तो टिप पसंद आने पर आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। तो कई बार हमारे पास मेटल की चूड़ी रहती है और वो टेढ़ी हो जाती है। ग्लास पर इस तरह से चूड़ी लगाकर और गोल घुमाने से चूड़ी फिर से पुराने शेप में आ जाएगी। अगली टिप हमारी टूथब्रश को लेकर है। हम सभी के घर में इस तरह के पुराने टूथब्रश पड़े रहते हैं, तो उसके काफ़ी सारे उपयोग किए जा सकते हैं। कि अगले सिरे को मोमबत्ती के ऊपर थोड़ी ऊपर से रखें। अब ये धीरे धीरे मेल्ट होने लगेगा, तो इसे पीछे की ओर झुका ले, इस तरह से मोड़ ले और कुछ देर पकड़ के रखें, जिससे कि ये उसी शेप में आ जाएगा। अब ये ब्रश सफाई करने में बहुत ही उपयोगी है। तो ऐसे कोई छोटे डब्बे या फिर बॉटल जहाँ आपका हाथ नहीं जाता है, तो इस तरह ये आसानी से कोने-कोने की सफाई कर देगा, आप देख सकते हैं। इसके अलावा मिक्सी की सफाई में भी ये बहुत ही उपयोगी है। तो उम्मीद है ये टिप भी आपको पसंद आई होगी। अब चलते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। तो हम जब सामान लाते हैं तो इस तरह बहुत ही टाइट उसकी गठानें बंधी रहती है, जो कि आसानी से खुलती नहीं है, तो हमें या तो थैली को काटना पड़ता है। तो इसे गठान को खोलने का एक बहुत ही आसान सा उपाय मैं आपको बता रही हूँ। तो इस तरह से पॉलीथीन बैग का एक सिरा लेकर और हमें गोल गोल घुमाना है और इसे जितना घुमा सकते हैं उतना घुमाकर और पतला कर लेना है। और फिर हल्के हाथ से आप गठान खोल ले तो गठान बड़े ही आसानी से खुल जाती है। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।